हेलो बच्चों, I am Amit Bajarnia, your physics teacher at competition.com, ये छोटा सा information based video है, year 2021 के अंदर, IIT जही कितने number of attempts allow करेगा, इस पर काफी दोना से कोछ speculation चल रही थी, उन speculations को finally full stop लगाने के लिए 13th October को Joint Admission Board, that is JAB, Joint Admission Board, इनो ने एक meeting ली, Joint Admission Board जो है, वो IIT के अंदर, जो entrance exam है, उनको govern करती है, इस साल, 2020 के अंदर, Joint Admission Board जो था, वो IIT Delhi के अंदर था, और 2021 के अंदर, मतलब अगले साल जो IIT JAB का advance का exam होगा, वो IIT खड़कपूर के अंदर में होगा, तो 13th October को एक meeting ली गई, और उसके अंदर इस बात को discuss किया गया कि हम 2021 के अंदर, किस year के pass out बच्चों को IIT JAB के अंदर allow करेंगे, अभी तक क्या था, कि IIT JAB के अंदर सिर्फ और सिर्फ दो ही attempt allowed थे, 12th के साथ, और 12th के बाद, एक साल आप drop और ले सकते हो, पिछले 4-5 दिन से ऐसे speculation चल रहे थी, कि 2021 के अंदर, 3 attempt allowed होंगे, ऐसे speculation थी, 3 attempt मतलब, एक बारवे के साथ, फिर एक drop, जो हमेशा मिलता है, एक drop extra मिलेगा, ऐसा लोगोंने speculate किया था, लेकिन exactly ऐसा हुआ नहीं, joint admission board के जो meeting हुई, उनमें उनका main concern ये था, कि जो बच्चे कोरोना की वज़े से, या फिर lockdown की वज़े से, एक्जाम देने नहीं पहुँचे, उन बच्चों को एक मुका extra मिलना चाहिए, तो इन्होंने इसके लिए एक algorithm बनाया, उने एक system बनाया, and they said that, कि 2021 के अंदर, IIT या फिर J-Advanced, 2021 के अंदर, हर साल जिस तरह से बच्चे allowed होते हैं, वो तो रहेंगे रहेंगे, 12th वाले, और 12th के बाद, एक साल जो drop करते हैं, वो तो allowed रहेंगे, इनके साथ वो बच्चे भी allowed रहेंगे, जो 2020 के अंदर mains qualified थे, mains qualify करने के बाद, उन्होंने, IIT J-Advanced का form फिल किया था, मतलब registration किया था, लेकिन किसी तरह से exam देने नहीं पहुँचे, किसी कारण से भी exam देने नहीं पहुँचे, exam के अंदर वो absent रहें, IIT J-Advanced 2021 दे सकते हैं, बिना mains का exam दिये, बिना वापिस से qualify के, let me repeat my statement once again, IIT J-Advanced 2021 के अंदर, अगले साल मतलब, IIT J-Advanced में जिस तरह से हर साल बच्चे screen होते हैं, J-Main के exam के थुरू, वो तो होंगे होंगे, जिसमें 12th की बच्चे भी होंगे, और 13th की बच्चे भी आएंगे, जिन बच्चों ने year 2020 के अंदर mains का exam qualify किया, पहली बात, qualify किया, उसके बाद advance का form fill किया, registration complete किया, लेकिन उसके बाद exam देने नहीं पहुंचे, जिन बच्चों ने exam दे दिया, जैसे भी number आए, वो बच्चे year 2021 के अंदर exam में बैठने के लिए eligible नहीं है, किन बच् बैठर वाले बच्चे, जो रपिटर वाले बच्चे, तो year 2021 के अंदर कौन-कौन बच्चे बैठ सकते हैं, of course, जो 2021 के अंदर 12th का class का exam देंगे, वो बैठ सकते हैं, जिन 2020 के अंदर 12th class का exam दिया है, वो भी of course, बैठ सकते हैं, mains का exam होगा, फिर इस गरने को भी बैठ सकते ह साथ 2019 के अंदर जिन लोगों ने 12th class का exam दिया exam के बाद उन्होंने mains को qualify किया qualify करने के बाद IAT J advance का form भरा और form भरने के बाद वो exam के अंदर absent हुए तो आप बोलोगे sir ये वाले बच्चे तो हमेशा ही eligible थे exam बैठने के लिए बिलकुल year 2021 के IAT J advance के अंदर बैठने के लिए ये बच्चे तो पहले से qualified थे जो 12th 2020 में देंगे और 12th 2021 में देंगे लेकिन उसके साथ 2019 वालों में से 2019 में 12th का exam दिया है वो बच्चे वही बैठ पाएंगे जोन्होंने mains का exam qualify कि हो आई टी जे का form बढ़ाओ और exam में absent हो किसी भी कारण से जरूरी नहीं कि आपको कोरोना हो कोविड हो कोई आपको documents देने हो ऐसा बिलकुल नहीं है आप किसी भी कारण से absent हो इवन आपके तयारी नहीं थी इस करण से अगर आप absent थे तब भी आप exam दे सकते हो बशरते कि आप आपने exam ना दिया अगर आप exam में बैठ के तो आपके number कितने भी आए आप अगले साल अगला drop नहीं ले सकते है अगर आपका 2020 के अदर drop था तो अगला drop है आप next drop नहीं ले सकते है तो second drop सिर्फ और सिर्फ उनके लिए allowed है जिन बच्चों ने ITJ means का exam qualify किया ITJ advance का form भरा लेकिन form अणने के बावजूद exam देने नहीं पहुचे किसी भी कारण से बाकी तो 2021 के अंदर 12 वाले बच्चे of course eligible है जो dropper है वो बच्चे of course eligible है first time dropper तो of course eligible है बात किसी चल रहे है second time dropper की तो सारे के सारे second time droppers जो है वो allowed नहीं होंगे जो यह तीनों की दिनों क्राइटीरियास को फुल्फिल करते है में का exam qualify कियो advanced का exam का form बढ़ा हो लेकिन advanced का exam देने ना पहुच है I hope you get the point अब इसमें कुछ बच्चों को खास तोर से जो 2020 में और 2021 के अंदर जो बार भी class pass कर रहे हैं या करेंगे उन लोंगों एक हलक इस बात को बहुत क्लियर कहा है कि जो में के अंदर जिन बच्चों को screen करते थे चाटते थे कि इतने बच्चे एडवांस का exam दे पाएंगे वो संख्या जो होगी वो जितनी हर साल होती है उतनी की उतनी इन बच्चों के लिए रहेगी यह बच्चे एक्स्ट्रा बैठेंग यह जो बच्चे हैं अगर मालो कि पहले भी धायलाग थे तो अब भी धायलाग बच्चे ही वापिस से आईटी जी एडवांस का exam दे पाएंगे यह एक्स्ट्रा बच्चे रहेंगे और मुझे ऐसा लगता नहीं कि कोई बहुत ज़्यादा संख्या के अंदर ऐसे बच्चे होंगे जिनका exam इस तरह से छूटा हो फिर भी पूरी इतनी बड़ी इंडिया है हो सकता है कि 20-25 बच्चे ऐसे हो जो पढ़ने हो बहुत अच्छे हो अच्छी तयारी कर रखी हो और इसके बावजूद exam देने ना आ सके हो और हो सकता है कि उनको करोना भी हो घर में किसी हो क लोग्डाउन की situation ऐसी हो हो सकता है कि मांज से क्स देती बें कोई इस तरह कब अदलाव आया हो तो हो सकता है कि कुछ बच्चों मैं exam इस कारण से ना दे पाये हो तो उन बच्चों के लिगले से बहुत बढ़ा वर्डान है लिए इनकी संख्या मेरे ख्याल से बहुत ज़्यादा ऐसी नहीं होगी कि वो competition को बहुत ज़्यादा tough करते हैं तो मेरे ख्याल से competition पर बहुत बड़ा इतना अंतर नहीं पड़ेगा थोड़ा पहुत तो फर्क of course पड़ता ही और पड़ना भी चाहिए जिन बच्चों का exam किसी कारण से अगर मालनी के नहीं हो बाया तो उशे तो यह फेर मुका मिलना चाहिए भी था यह च्छटा से confusion कई बच्चों को था तो मैं फिरसे बोलता हूँ हर बच्चा eligible नहीं है 2nd drop के लिए 3rd attempt लिए सिर्फ वही बच्चे eligible है जो उनने means qualify किया हो, advance का form वरा हो और उसके बाद किसी तरह से वो exam किसी कारण से भी exam देने ना पहुंचा हो IIT advance का सिर्फ वही बच्चे 2021 के अंदर eligible है बिना कोई means का exam दिया, बिना कोई means का exam दिया, means का exam वापे से देने के उनक ऐसी ही कोई और information अगर आपको चाहिए आप हमें होता सकते हो, यह हमारी website है, आप हमारा app डाउनलोड कर सकते हो, competition के नाम से Google Play Store से, कोई भी queries वगर हो, यह phone number है, यह हमारा email ID है support at competition.com, आप app ज़रूर डाउनलोड करें, आपकी IITJ की जितनी preparations वगर है, उनमें help के लिए प्लेस्टोर मिल जाएगा, all the rest.